क्या दो हुजार पच्चिस तक भारत में पीने का पानी नहीं बचेगा क्या दो सालों में पानी के लिए देश त्राहिमाम करेगा सैयुक्त राश्ट की एक नई रिपोर्ट ने देश में पानी की स्थती पर कई सवाल खड़े कर दिये हैं सैयुक्त राश्ट ने अपनी रिपोर्ट में कई चौक आने वाले खुलासे किये हैं और भारत में आने वाले जल संकट को लेकर चेताव नी दी है चलिए बताते हैं सायुक्तु राश्ट ने अपनी एक नई रिपोर्ट में क्या कहा है जिससे देश में जल संकट को लेकर सवाल खड़े हो गए हैं यूएन की रिपोर्ट के अनुसार भूजल की कमी के मामले में भारत में सिंधु गंगा के मैदान के कुछ इलाकी खत्रे के बिंदु को पार कर चुके हैं जिससे देश के पूरे उत्तर पश्चिमी शेत्र में साल दोहजार पच्चिस तक भूजल को लेकर गंबीर संकट का अनुमान है इंटरकनेक्टेड डिजास्टर रिस्क रिपोर्ट दोहजार तेईस शिर्षक से सैंत राश्च्र विश्विध्याले परियावरण और मानव सुरक्षा संस्थान द्वारा एक रिपोर्ट पेश की गई है रिपोर्ट में साफ साफ बताया गया है कि दुनिया परियावरणी रूप से 6 महतुपूर्ण बिंदूओं के करीब बहुच रही है तेजी से दिलुप्त होने, भूजल की कमी, परवतिय ग्लेशियर का पिघलना, अंतरिक्ष मलबा, असहनिय गर्मी और अनिश्चिद भविश्य इस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत दुनिया में भूजल का सबसे बड़ा उपियोग करता है जो अमेरिका और चीन को मिलाकर के जाने वाले उपियोग से भी ज्यादा है भारत का उत्तर पश्यमी शेत्र देश की बड़ती 1.4 अरब आबादी के लिए रोटी की कटोरी के रूप में कारे करता है जिसमें पंजाब और हर्याणा राज्य देश में चामल उत्पादन का 50 प्रतीशत और 85 प्रतीशत गेहुं भंडार का उत्पादन करते हैं रिपोर्ट में कहा गया है पंजाब में 78 प्रतीशत कुओ को अती दोहित माना जाता है और पूरे उत्तर पश्यमी शेत्र में 2025 सक गंभी रूप से भूजल के कम होने का अनुमान है रिपोर्ट में चेतावनी दी गई है कि दुनिया के आधे से ज़्यादा प्रमुक्ध जलस्तरूद प्राकृतिक रूप से फिर से भढ़ने की तुलना में तेजी से कम हो रहे हैं अगर मौजूद अकूवों में जलस्तर और नीचे चला जाता है तो किसानों को पानी मिलना दुबर हो जाएगा जिससे संपूर्ण खाद्योत पादन प्रणालियों के लिए खत्रा पैदा हो सकता है UNU-EHS के प्रमुखल लेखक और वरिष्ठ विशेशग्य जैक और कॉनर कहते हैं कि इस रुपोर्ट का उद्येश्य अपने सामने खड़े जोखिम उनके पीछे के कारण और उनसे बचने के लिए आवश्यक्त अतकाल परिवर्टन के लिए मदद करना है इस रुपोर्ट ने भारत में संधु गंगा के मैदान में भवश्यम आने वाले जल संकट को लेकर सोचने पर मजबूर कर दिया है हाला कि जेक और कॉनर के अनुसार समय पर प्राकृतिक संकट को पहचान कर उनके प्रती काम किया जाए तो आने वाले खत्रे से बचा जा सकता है